Hi guys, welcome back to
Hello दोस्तों, मेरा नाम आशुतोष और आप देख रहे हैं Ash academy JEE bachelors in engineering and bachelors in technology BE and BTech ये दोनों में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है क्योंकि हमें बहुत सारे कॉलेज में BE मिलता है इंजीनियरिंग का कोर्स और बहुत सारे कॉलेजेस में वहीं सेम टाइम पे Btech मिलता है। तो वहाँ डाउट आता है कि हमें कौन सा कोर्स सेलेक्ट करना चाहिए, हमें कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए। जब मैं एडमिशन ले रहा था तो मुझे भी डाउट हो रहा था कि BE अच्छा होगा Btech अच्छा होगा, कौन सा कोर्स का ज़्यादा स्कोप अच्छा है, कौन सा कोर्स हमारे लिए बेहतर होगा, किसको हमें सेलेक्ट करना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में हम इस डाउट को क्लियर करने वाले हैं। मैं आपको बताने वाला हूँ कि BE और Btech में डिफरेंस क्या होता है, दोनों में से कौन सा कोर्स अच्छा है और दोनों में से कौन सा कोर्स ऑफ इंजीनियरिंग आपको करना चाहिए।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
ठीक है, तो इस वीडियो कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, इस वीडियो को अभी से लेकर लास्ट तक पूरा देखते रहिए, छोटा सा वीडियो बना। तो सबसे पहले मैं दोनों के बारे में बता देता हूँ BE और Btech आखिर होता क्या है। तो BE का फुल फॉर्म होता है bachelors in engineering and BTech का फुल फॉर्म होता है बैचलर्स इन टेक्नोलॉजी। दोनों कोर्सेज जो है वो चार साल के होते हैं, दोनों को इंजीनियरिंग का कोर्स बोला जाता है, दोनों के थ्रू आप इंजीनियर कहलाते हैं और आपका चार साल का कोर्स होता है, उसमें आठ सेमेस्टर्स होते हैं। दोनों कोर्स ऑफ इंजीनियरिंग ही है। अगर आप इंजीनियरिंग करते हैं तो आप BE से भी कर सकते हैं, Btech से भी कर सकते हैं, दोनों से आप इंजीनियर ही कहलाएंगे। ऐसा नहीं है कि आप BE से करेंगे तो इंजीनियर नहीं कहलाएंगे, आप Btech से करेंगे तो सिर्फ इंजीनियर कहलाएंगे, ऐसा नहीं है। दोनों से आप करते हैं तो दोनों से आप इंजीनियर ही बनते हैं। दोनों में चार साल का कोर्स होता है और दोनों आठ सेमेस्टर्स का कोर्स होता है। दोनों बहुत ज़्यादा सिमिलर है, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, ठीक है। तो वो डिफरेंस को हम लोग बात करने वाले हैं। सिमिलैरिटीज़ बस यही है कि दोनों इंजीनियरिंग के कोर्सेज हैं और दोनों में चार साल के कोर्स होता है और आठ सेमेस्टर्स उसमें होते हैं, तो यही सिमिलैरिटीज़ है। अगर हम बात करें डिफरेंसेस के बारे में तो सबसे पहले हम बात करते हैं बी, बैचलर्स इन इंजीनियरिंग, जिसका फुल फॉर्म है। तो अगर आप ये करते हैं, देखिए सेम, देखिए हमारे बहुत सारे जैसे comedk ही है, तो comedk में बहुत सारे कॉलेज में, ऑलमोस्ट सभी कॉलेज में comedk के बहुत सारे कॉलेजेस में आपको BE कोर्स मिलता है इंजीनियरिंग का, Btech नहीं मिलता है। कुछ कुछ कॉलेजेस में Btech मिलता है। तो यहाँ पे डाउट आता है। जब मैं अभी एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहा था तो मुझे बहुत सारे कॉलेजेस में BE मिल रहा था, बहुत सारे कॉलेजेस में Btech मिल रहा था। तो आखिरकार मैंने Btech सेलेक्ट किया और यहाँ पे देखता हूँ कि बहुत सारे बच्चों को जो मुझसे पूछ रहे हैं कि भैया BE Btech में आके डिफरेंस क्या है, कौन सा हमें सेलेक्ट करना चाहिए, किस में हम एडमिशन लें। तो उसके रिगार्डिंग मैंने सोचा कि एक वीडियो ही क्यों ना बना दिया जाए। तो मैंने इस पर रिसर्च किया है और मेरे पास कुछ कुछ नॉलेज है और मैंने सीनियर से भी पूछा है और मैं, मुझे जो नॉलेज है वो मैं आपको शेयर करने वाला हूँ। तो बी की अगर बात करें तो बैचलर्स इन इंजीनियरिंग जिसका फुल फॉर्म होता है वो आपको बेसिकली जो है इसका जो मेन फोकस होता है वो थ्योरेटिकल पार्ट पे होता है। जैसे दो चीज़ का पढ़ाई होता है, दो तरह का पढ़ाई होता है, एक थ्योरेटिकल एक प्रैक्टिकल। तो अगर जैसे बी आप करेंगे तो उसमें ज़्यादा जो फोकस होगा वो इनका थ्योरेटिकल नॉलेज पे होगा। और वही बात की जाए अगर Btech के बारे में तो इसको बैचलर्स इन टेक्नोलॉजी बोला जाता है और इनका जो फोकस होता है मेन वो प्रैक्टिकल नॉलेज पे होता है। इनका मेन जो फोकस होता है कि आपको प्रैक्टिकल नॉलेज दे ज़्यादा देन थ्योरेटिकल नॉलेज। तो दोनों में थ्योरेटिकल नॉलेज थोड़ा थोड़ा मिलता है, बट जो ज़्यादा थ्योरेटिकल नॉलेज जो फोकस किया जाता है, जो प्रायोरिटी रहता है, वो आपको बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कोर्स में रहता है कि इसमें आपको ज़्यादा थ्योरेटिकल नॉलेज दिया जाता है। वही बात की जाएगा Btech के बारे में तो Btech में आपको ज़्यादा प्रैक्टिकल नॉलेज के बारे में दिया जाता है, उनका ज़्यादा प्रायोरिटी होता है प्रैक्टिकल नॉलेज, ज़्यादा उनका फोकस होता है प्रैक्टिकल नॉलेज पे। तो ये फर्स्ट दोनों में डिफरेंस हो गया। दूसरा डिफरेंस की अगर बात कीजिएगा, बी जो होता है उसको बोला जाता है इंजीनियरिंग स्किल नॉलेज या एजुकेशन आप बोल सकते हैं। वहीं बात कीजिएगा Btech के बारे में तो उसको बोला जाता है टेक्निकल नॉलेज, उसमें आपको टेक्निकल नॉलेज मिलता है ज़्यादा, ठीक है। देखिए दो उस ऐसा नहीं कि Btech में थ्योरी पार्ट पढ़ाया नहीं होता है, थ्योरी उसमें भी पढ़ाया जाता है, बट जो ज़्यादा जो फोकस होता है उनको थियोरेटिकल पार्ट पे होता है, ज़्यादा प्रैक्टिकल ये सब होता है, तो उसको बोला जाता है टेक्नोलॉजिकल नॉलेज। वहीं बात कीजिएगा BE के बारे में तो वहाँ पर स्किल नॉलेज बोला जाता है, ठीक है, स्किल्ड इंजीनियरिंग नॉलेज उसको बोला जाता है। तो ये दोनों में सेकंड डिफरेंस हो गया। थर्ड डिफरेंस की अगर बात कीजिएगा तो जो बी होता है उसमें ये सिखाया जाता है कि आप किसी भी प्रोडक्ट को कैसे नए तरीके से बनाएंगे। अब जो Btech होता है उसमें उसी जो प्रोडक्ट को आप बनाएंगे उसका क्वालिटी कैसे इन्हांस करना है, अपडेट अपग्रेडेशन बेसिकली कैसे करना है, वो सिखाया जाता है आपको। जो BE होता है उसमें सिखाया जाता है कि आप किसी भी जैसे मार्केट में जैसे कोई चीज़ है तो उसका सॉल्यूशन निकालना है हमें, तो उसका सॉल्यूशन निकालने के लिए BE ज़्यादा हेल्पफुल होता है। आप जैसे बड़े बड़े स्टार्टअप देखते होंगे, नया नया आइडियाज़ देखते होंगे, तो वो BE में ज़्यादा आपको सीखने को मिलता है। उस चीज़ के बारे में ज़्यादातर ज़्यादातर जो सीखने को मिलेगा वो BE में मिलेगा। वही बात कीजिएगा Btech के बारे में, ऐसा नहीं कि स्टार्टअप Btech वाले बच्चे नहीं करते हैं, वो भी करते हैं, बट जो ज़्यादा जो फोकस होता है, जो ज़्यादा नॉलेज दिया जाता है वो BE वालों को इसके रिगार्डिंग ज़्यादा दिया जाता है। वहीं Btech का बात कीजिएगा तो Btech वालों को जो जो मान लीजिए जो प्रोडक्ट बना है, जो प्रोडक्ट बना हुआ है ऑलरेडी, ठीक है, उसी को और इन्हांस करना है, या फिर उनके मतलब या फिर प्रोडक्ट को बनाया किसी ने तो उसको अपग्रेड कैसे करना है, उसका क्वालिटी कैसे बढ़ाना है, उस पर फोकस किया जाता है। तो यही तीन मेन डिफरेंस होता है इन दोनों के बीच में, ठीक है। तो उतना ज़्यादा खास डिफरेंस नहीं होता है, लगभग सिमिलर होता है, बट जो डिफरेंस होता है वो मैंने आपको बताया। अब देखिए BE Btech दो तरह से आप कर सकते हैं, दोनों इंजीनियरिंग के हैं, इसमें मत डरिएगा कि एक से मैं करूँगा BE से मैं तो इंजीनियर नहीं कहलाऊंगा, Btech से करूँगा तो मैं सही Btech से ही सिर्फ करूँगा तो इंजीनियर कहलाऊंगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप दोनों में से कोई भी कोर्स करते हैं ऑफ इंजीनियरिंग तो आप इंजीनियर का आपको डिग्री मिलेगा, आप इंजीनियर कहलाएंगे और आप इंजीनियर होंगे, ठीक है, सिर्फ कहलाएंगे नहीं, आप इंजीनियर होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आप क्लियर रखिएगा, तो इस चीज़ में बिल्कुल भी डाउट मत रहिएगा कि बी करने से इंजीनियर मैं नहीं बनूंगा और Btech करने से ही सिर्फ बनूंगा, ऐसा नहीं होता है। दोनों से आप इंजीनियर बनेंगे। हाँ, डिफरेंस यही है कि BE में आपको ज़्यादा थ्योरेटिकल नॉलेज मिलेगा और Btech में ज़्यादा आपको टेक्नोलॉजिकल प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगा। तो यही डिफरेंस है। मेन डिफरेंस जो है वो यही है, BE में ज़्यादा आपको थ्योरेटिकल नॉलेज और Btech में ज़्यादा आपको प्रैक्टिकल नॉलेज, टेक्नोलॉजिकल नॉलेज, ठीक है। और ज़्यादा जो आजकल जो ट्रेंड में चला हुआ Btech करने का ज़्यादा ट्रेंड में चला हुआ है, क्योंकि वहाँ टेक्नोलॉजिकल नॉलेज मिलता है। तो ज़्यादातर बच्चों को जो होता है वो टेक्नोलॉजिकल पढ़ने का ज़्यादा इंटरेस्ट होता है और वो चाहते हैं कि हम टेक्नोलॉजिकल नॉलेज लें, उसको प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिकल वर्ल्ड में प्रैक्टिस करें। तो इस तरह से ये जो ट्रेंड में चल रहा है आजकल वो Btech ज़्यादा चल रहा है। Btech आप दो तरह से कर सकते हैं। एक तो आपका हो गया तीन साल का BE Btech दोनों कर सकते हैं। एक तो हो गया तीन साल का डिप्लोमा के बाद, एक आप कर सकते हैं ट्वेल्थ के बाद, जो कि हम लोग करते हैं, हम मैं जो जो मैं कर रहा हूँ और जो आप करने वाले हैं बेसिकली। हमें जो मेरा वीडियोस देख रहे हैं उनमें ज़्यादातर बच्चे जो आप हैं वो Btech करने वाले हैं, BE करने वाले हैं ट्वेल्थ के बाद ही, ठीक है। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बाद आप एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं, आप एडमिशन लेंगे। तो इन दोनों तरीके से आप BE Btech कर सकते हैं। एक तो डिप्लोमा के बाद मतलब तीन साल का जो कोर्स होता है वो कर सकते हैं, या फिर आप ट्वेल्थ के बाद जो कि चार साल का कोर्स होता है जिसमें आठ सेमेस्टर्स होते हैं वो आप कर सकते हैं। तो इन दोनों तरीके से कर सकते हैं। अब देखिए हम बात करते हैं कि दोनों में से कौन सा बेहतर होगा आपके लिए। ये डिपेंड करता है आप पे। मैंने बताया कि जो BE होता है वो ज़्यादा थ्योरेटिकल नॉलेज उसमें दिया जाता है, ज़्यादा फोकस होता है थ्योरेटिकल नॉलेज पे, और Btech जो होता है उसमें ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल नॉलेज पे, प्रैक्टिकल नॉलेज पे ज़्यादा फोकस होता है। अब देखना है आपको कि आपका क्या इंटरेस्ट है। जैसे मेरा इंटरेस्ट था ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल नॉलेज पे, ज़्यादा प्रैक्टिकल नॉलेज मुझे करना है, ज़्यादा लैब्स वगैरह करने हैं और उसको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। जिस जहाँ पे बॉडी वर्क करे, ठीक है, वो थ्योरेटिकल नॉलेज में भी करता है, बट वहाँ ज़्यादा दिमाग वर्क करता है। और जो जहाँ पे हम उस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर सकें,
कोई सेंस है इस बात की?
समझ रहे आप, I hope आप समझ पा रहे हैं मेरे भावनाओं को, <laughs> ठीक है। तो यही मेरा कहना है, इसलिए मेरा इंटरेस्ट था Btech में, तो इसलिए मैंने Btech लिया। आपको डिसाइड करना है कि आपको क्या इंटरेस्ट है। अगर आपको ज़्यादा थ्योरी पढ़ने में मन है, आप रिसर्च ज़्यादा बनना चाहते हैं, ठीक है, तो आपके लिए भी ज़्यादा अच्छा होगा। आप थ्योरी थ्योरेटिकल पार्ट ज़्यादा पढ़िएगा, उस पर ज़्यादा आपको नॉलेज मिलेगा थ्योरी का। अगर आप ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल पार्ट्स पढ़ना चाहते हैं, ज़्यादा प्रैक्टिकल नॉलेज जानना चाहते हैं, ठीक है, उसको इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, तो आप Btech करिएगा। अब देखिए scope वाइज कौन सा बेहतर है, तो अभी जो ट्रेंड में चल रहा है वो Btech चल रहा है, ठीक है, और BE भी अच्छा है। ऐसा नहीं बोलूँगा कि BE बहुत ज़्यादा ख़राब है, नहीं, BE भी एकदम सिमिलर, ठीक है, बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी है, डिफरेंस करना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है दोनों में। तो मेन डिफरेंस वही है कि थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल नॉलेज। और scope वाइज देखिएगा तो अभी ट्रेंड में Btech चल रहा है और ज़्यादातर बच्चे फोकस करते हैं Btech लेने को ही। और मैं भी आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप किसी कॉलेज में आपके पास ऑप्शन है कि आपको Btech भी मिल रहा है, BE भी मिल रहा है, साथ में कोई कॉलेज है ऐसा ऑप्शन जहाँ पे आपको एक कॉलेज में BE मिल रहा है, एक कॉलेज में Btech मिल रहा है, तो मैं आपको बोलूँगा Btech वाला सिलेक्ट करना। वैसे आप देख लेना पहले कॉलेज का कैसा है, और अगर कॉलेज अच्छा है तो आप Btech वाला ले लेना, ठीक है। तो मेरा रिकमेंडेशन यही होगा कि आप Btech लो तो ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए, क्योंकि उसमें आपको ज़्यादा टेक्नोलॉजिकल नॉलेज, प्रैक्टिकल नॉलेज दिया जाता है, तो आपको थोड़ा इंटरेस्ट भी आएगा, आपको थोड़ा चार साल इंजीनियरिंग करने में मज़ा भी आएगा, है ना। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ। और scope वाइज देखिएगा तो दोनों बेहतर है, दोनों लगभग सिमिलर ही है, जो डिफरेंस नहीं होता है, किसमें ज़्यादा फ़ायदा किसी में ज़्यादा घाटा नहीं होता है, ठीक है। दोनों में लगभग आजकल सिमिलर ही चल रहे हैं, ठीक है। तो आप किसी से भी कीजिएगा तो इंजीनियर ही बनिएगा, आपको जॉब भी, जॉब में भी कोई ज़्यादा यहाँ पे अफेक्ट नहीं आता, यानी कि आप BE से कर लीजिएगा इंजीनियरिंग और एक Btech से करा करा हुआ बच्चा रहेगा तो आपको कम कम Placement मिलेगा या फिर कम पैकेज वाला Placement मिलेगा और उसको ज़्यादा मिलेगा, ऐसा नहीं होता। दोनों को लगभग सिमिलर मिलता है और दोनों का लगभग सिमिलर अपॉर्चुनिटीज़ रहते हैं, ठीक है, दोनों का सिमिलर होता है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। तो देखिए फाइनल जजमेंट यही आता है कि BE जो है आपको ज़्यादा थ्योरेटिकल नॉलेज पे फोकस होता है उनका, और Btech जो है ज़्यादा उनका प्रैक्टिकल नॉलेज, टेक्नोलॉजिकल नॉलेज पे फोकस होता है। तो ये ज़्यादा डिफरेंस है दोनों में बेसिकली, और बाकी सिमिलर है और दोनों में से कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी देखना है आपको कि आपको थ्योरेटिकल ज़्यादा पढ़ने में मज़ा आता है या टेक्नोलॉजिकल या प्रैक्टिकल करने में ज़्यादा मज़ा आता है, उसके बाद आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो बस दोस्तों यही था, मुझे बताना था कि BE और Btech में क्या ज़्यादा डिफरेंस है। आई होप आपका डाउट क्लियर हो गया होगा इन दोनों कोर्सेज को लेकर। अगर आपका इसके अलावा कोई डाउट है या फिर आपको कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, या फिर मुझे आप इंस्टा पे डीएम कर सकते हैं। मैं आपके सारे कमेंट सारे मैसेज का खुद रिप्लाई करता हूँ। तो जाइए मुझे फॉलो कीजिए इंस्टा पे। और मुझे बस इस वीडियो में यही बताना था। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है किसी और वीडियो में। Thanks for watching.